कृपया हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और वीडियो नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन दबाएँ।
पूर्ण बहुमत के साथ झारखंड की जनता ने हेमंत सोरेन के नेतृत्व वाले गठबंधन को सत्ता की चाबी सौंप दी है। इस बार का चुनाव परिणाम ऐतिहासिक है। झामुमो ने अपने चुनावी इतिहास में अब तक का सबसे बेहतर प्रदर्शन किया है। इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं झारखंड विधानसभा चुनाव में पहली बार विधायक निर्वाचित होने वाले नेताओं के बारे में। पूर्णिमा नीरज सिंह कांग्रेस के टिकट पर झरिया से चुनाव जीती। बीजेपी की रागिनी सिंह को उन्होंने हराया, जो रिश्ते में उनकी जेठानी लगती हैं। पति की हत्या के बाद वो राजनीति में आई। उन्होंने पीजी तक की पढ़ाई की है। समरीलाल कांके विधानसभा सीट से बीजेपी की टिकट पर जीते। सामाजिक कार्यकर्ता के तौर पर इनकी पहचान रही है। पहले निर्दलीय उम्मीदवार के तौर पर कई बार चुनाव लड़े थे। इस बार बीजेपी ने उन्हें मौका दिया। उन्होंने पीजी तक की पढ़ाई की है। किसुन कुमार दास बीजेपी के टिकट पर सिमरिया सीट से विधायक बने हैं। वे उनतालीस साल के हैं। उन्होंने स्नातक तक की पढ़ाई की है। लंबोदर महतो आजसू के टिकट पर गोमिया से चुनाव जीतकर पहली बार विधायक बने हैं। राज्य प्रशासनिक सेवा के पदाधिकारी रह चुके हैं। 2014 में भी चुनाव उन्होंने लड़ा था, लेकिन उन्हें सफलता हासिल नहीं हुई थी। राजेश कच्छप ने कांग्रेस के टिकट पर खिजरी सीट से जीत हासिल की है। बीजेपी के रामकुमार पाहन को उन्होंने हराया। राजेश कच्छप ने स्नातक तक की पढ़ाई की है। संजीव सरदार झामुमो के टिकट पर पोटका से चुनाव जीते हैं। उन्होंने बीजेपी की मेनका सरदार को हराया। उन्होंने इंटरमीडिएट तक की पढ़ाई की है। प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष Rameshwar Oraon लोहरदगा सीट से जीतकर पहली बार विधानसभा पहुंचे हैं। हालांकि पहले वो लोहरदगा से सांसद रह चुके हैं, लेकिन पहली बार विधायक बने। पूर्व आईपीएस अधिकारी रह चुके हैं। पूर्व विधायक साइमन मरांडी के बेटे दिनेश विलियम मरांडी लिट्टीपाड़ा विधानसभा सीट से झामुमो के टिकट पर जीतकर पहली बार विधानसभा पहुंचे हैं। इन्होंने एलएलबी तक की पढ़ाई की है। जिग्गा सुसारन होरो ने सिसाई विधानसभा सीट से झारखंड विधानसभा के मौजूदा अध्यक्ष दिनेश उरांव को हराया है। झामुमो के टिकट पर जीत हासिल की है और पहली बार विधानसभा पहुंचे हैं। इन्होंने मैट्रिक तक की पढ़ाई की है। भूषण बारा सिमडेगा विधानसभा सीट से कांग्रेस के टिकट पर पहली बार विधायक चुने गए हैं। इन्होंने स्नातक तक की पढ़ाई पूरी की है। ममता देवी ने कांग्रेस के टिकट पर रामगढ़ विधानसभा सीट से जीत हासिल की है। उन्होंने रामगढ़ से आजसू की जीत का सिलसिला तोड़ा। आजसू के प्रत्याशी सुनीता चौधरी को उन्होंने हराया। ममता देवी ने स्नातक तक की पढ़ाई पूरी की है। रामचंद्र सिंह मणिका सीट से कांग्रेस की टिकट पर पहली बार विधायक चुने गए हैं। रामचंद्र सिंह ने बीजेपी के रघुपाल सिंह को हराया है। इन्होंने स्नातक तक की पढ़ाई पूरी की है। बीजेपी की पुष्पा देवी छतरपुर से जीतकर पहली बार विधायक बनी है। वे केवल साक्षर हैं।
झामुमो के सुदिव्य कुमार गिरिडीह विधानसभा सीट से बीजेपी के निर्भय शाहबादी को हराकर पहली बार विधायक बने हैं। इन्होंने इंटर तक की पढ़ाई पूरी की है। कुशवाहा शशिभूषण मेहता पांकी विधानसभा सीट से बीजेपी के टिकट पर जीतकर पहली बार विधायक बने हैं। इन्होंने पीएचडी तक की पढ़ाई पूरी की है। बीजेपी के टिकट पर सिंदरी विधानसभा सीट से जीतकर इंद्रजीत महतो पहली बार विधायक बने हैं। इन्होंने एमसीसी के आनंद महतो को हराया है। सोनाराम सिंह को कांग्रेस के टिकट पर जगन्नाथपुर सीट जीतकर पहली बार विधायक बने हैं। जुगसलाई सीट से झामुमो के टिकट पर मंगल कालिंदी जीत हासिल कर पहली बार विधायक बने हैं। यहां उन्होंने आजसू के रामचंद्र सहिस के जीत का सिलसिला तोड़ा है। दीपिका पांडे कांग्रेस के टिकट पर महागामा विधानसभा सीट से जीतकर पहली बार विधायक बनी है। इन्होंने स्नातक तक की पढ़ाई पूरी की है। इनके पिता अरुण पांडे और मां प्रतिभा पांडे बीजेपी के नेता हैं।